सीरल बेपना में आदेते करेगा जोया की हल्फ अरस टीवी के शो बेपना में चल रहा है काफी इंट्रेस्टिंग ट्विल्स जैसा कि हम जानते हैं जो इस कमपनी के हालत ठीक नहीं है और दोनों जोया आदेते कर रहे हैं कोशिश कमपनी में प्रॉफिट लाने की अब आदेते जानता है किसी को क्लाइन के साथ करनी पड़ेगी मिटिंग और वो जान कर जोया को क्लाइन के साथ मिटिंग के लिए फेखता है आदेते चाहता है कि जोया यश के दर्स से बाहर आया और कमपनी के काम में अपना मन लगाए आदित जोया की जिन्दगी में रंग भरना चाहता है और उसको चेयर अप करना चाहता है जहां जोया इस समय एक जिन्दा लाश की तरह पड़ी रहती है वही हमारे विवस रह जाएंगे हैरान क्योंकि माही दिखेगी जोया की हेल्प करते हुए वैसे हम आपको बता दे माही को जोया की हेल्प करने के लिए आदित ने कहा था और आजकल माही आदित की किसी भी बात को मना नहीं करती माही का आदित के लिए प्यार उसको सही रास्ते पढ़ा रहा है अब माही आदित को इंप्रेस करने के लिए आदित की ओर्डर फॉलो करती है और जोया की हेल्प क् प्रेस हो जाएगी और आदित को करने लगेगी ब्लेम क्या माही करेगी जोया के हेल्प वेले शो से जुड़ी सारी अपडेट से जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब उस सिर्यल बेपना में आदित करेगा जोया की हेल्प प्रेस टीवी के शो बेपना में चल रहा है काफी इंट्रेस्टिंग ट्विस जैसा कि हम जानते हैं जो इस कमपनी के हालत ठीक नहीं है और दोनों जोया आदित कर रहे हैं कोशिश कमपनी में प्रॉफिट लाने की अब आदित जानता है किसी को क्लाइन के साथ करनी पड़ेगी मिटिंग और वो जान कर जोया को क्लाइन के साथ मिटिंग के लिए फेखता है आदित चाहता है कि जोया यश के दर्स से बाहर आया और कमपनी के काम में अपना मन लगाए आदित जोया की जिंदगी में रंग करने के लिए आदित ने कहा था और आजकल माही आदित की किसी भी बात को मना नहीं करती माही का आदित के लिए प्यार उसको सही रास्ते पढ़ा रहा है और माही आदित को इंप्रेस करने के लिए आदित की ओर फॉलो करती है और जोया की हेल्प क्लाइंट के सामने करती है ल हम आही करेगी जोया के हेल्फ वेले शोर से जुड़ी सारी अपडेट से जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब उस सिर्यल बेपना में आदेते करेगा जोया की हेल्फ रस्टीवी के शोर बेपना में चल रहा है काफी इंट्रेस्टिंग ट्विस जैसा कि हम जानते हैं जो इस कमपनी की हालत ठीक नहीं है और दोनों दोया आदिते कर रहे हैं कोशिच कंपनी में प्रॉफिट लाने की अब आदिते जानता है किसी को क्लाइन के साथ करनी पड़ वही हमारे विवस रह जाएंगे हैरान क्योंकि माही दिखेगी जोया की हेल्प करते हुए वैसे हम आपको बता दे माही को जोया की हेल्प करने के लिए आदित ने कहा था और आजकल माही आदित की किसी भी बात को मना नहीं करती माही का आदित के लिए प्यार उसको सही रास् अब देखना ये है कि क्या आदित करेगा जोया की help और client हो जाएंगे जोया से impressed क्या जोया बिजदत होने के कारण और depressed हो जाएगी और आदित को करने लगेगी blame क्या माही करेगी जोया की help वेले शोर से जुड़ी सारी updates जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस सिरल बेपना में आदित करेगा जोया की help वेले स्टीवी के शोर बेपना में चल रहा है काफी interesting twist जैसा कि हम जानते हैं जो इस company के हालत ठीक नहीं है और दोनों जोया आदित कर रहे हैं कोशिश company में profit लाने की अब आदित जानता है किसी को client के साथ करनी पड़ेगी meeting और वो जान कर जोया को client के साथ meeting के लिए फेचता है आदित चाहता है कि जोया यश के दर्स से बाहर आया और company के काम में अपना मन लगाए आदित जोया की जिंदगी में रंग भरना चाहता है जहां जोया इस समय एक जिंदा लाश की तरह पड़ी रहती है वही हमारे विवस रह जाएंगे हैरान क्योंकि माही दिखेगी जोया की help करते हुए वैसे हम आपको बता दे माही को जोया की help करने के लिए आदित ने कहा था जब क्लाइन के सामने जोया का हो जाएगा फ्लॉप शो और क्लाइन डिमांड करेगा आदित को अब देखना यह है कि क्या आदित करेगा जोया की help और क्लाइन हो जाएंगे जोया से impressed क्या जोया बेज़त होने के कारण और डिप्रेस हो जाएगी और आदित को करने लगेगी ब्लेम, क्या माही करेगी जोया के हेल्प, वेले शोर से जुड़ी सारी अपडेट से जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब उस, सिर्यल बेपना में आदित करेगा जोया की हेल्प, स्टीवी के शो बेपना में चल रहा है काफी इंट्रेस्टिंग ट्विस, जैसा कि हम जानते हैं जो इस कमपनी के हालत ठीक नहीं है, और दोनों जोया आदित कर रहे हैं कोशिश कमपनी में प्रॉफिट लाने की, अब आदित जानता है किसी को क्लाइन के साथ करनी पड़े वही हमारे विवस रह जाएंगे हैरान क्योंकि माही दिखेगी जोया की हल्प करते हुए, वैसे हम आपको बता दे माही को जोया की हल्प करने के लिए आदित ने कहा था, और आजकल माही आदित की किसी भी बात को मना नहीं करती, माही का आदित के लिए प्यार उसको सही र अब देखना यह है कि क्या आदित करेगा زोया की हल्प और क्लाइंट हो जाएंगे जोया से IMPRESS क्या जोया बिजद होने के कारण और डिप्रेस हो जाएगी और आदित को करने लगेगी ब्लेम क्या हम आही करेगी जोया के हेल्प वेले शो से जुड़ी सारी अपडेट से जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस सिरल बेपना में आदेते करेगा जोया की हेल्प तरस टीवी के शो बेपना में चल रहा है काफी इंट्रेस्टिंग ट्वेल्स जैसा कि हम जानते हैं जो इस कमपनी के हालत ठीक नहीं है और दोनों जोया आदेते कर रहे हैं कोशिश कमपनी में प्रॉफिट लाने की अब आदेते जानता है किसी को क्लाइन के साथ करनी पड़ेगी मिटिंग और वो जान कर जोया को क्लाइन के साथ मिटिंग के लिए फेज़ता है आदेते चाहता है कि जोया यश के दर्स से बाहर आया और कमपनी के काम में अपना मन लगा है आदेते जोया की जिंदगी में रंग भड़ना चाहता है और उसको चेयर अप करना जहां जोया इस समय एक जिन्दा लाश की तरह पड़ी रहती है वहीं हमारे विवस रह जाएंगे है रान क्योंकि माही दिखेगी जोया की help करते हुए, वैसे हम आपको बता दे, माही को Zoya के help करने के लिए आदिते ने कहा था, और आजकल माही आदित की किसी भी बात को मना नहीं करती, माही का आदित के लिए प्यार उसको सही रास्ते पढ़ना रहा है, और माही आदित को impress करने के लिए आदित की और फॉलो करती है, और जोया की help क्लाइट के सामने करती है, लिकिन कहानी में आएगा major twist, जब क्लाइट के सामने जोया का हो जाएगा फ्लॉप शोओ, और क्लाइट डिमांड करेगा आदिते को, अब देखना यह है कि क्या आदित करेगा जोया की help और क्लाइट हो जाएगे जोया से impressed, क्या जोया बिजद होने के कारण और डिप्रेस हो जाएगी और आदित को करने लगेगी blame, क्या माही करेगी जोया की help, वहले शोओ से जुड़ी सारी अपडेट से जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब उस जहां जोया इस समय एक जिन्दा लाश की तरह पड़ी रहती है वही हमारे विवस रह जाएगे हैरान क्योंकि माही दिखेगी जोया की help करते हुए वैसे हम आपको बता दे, माही को जोया की help करने के लिए आदित ने कहा था जब क्लाइट के सामने जोया का हो जाएगा फ्लॉप शो और क्लाइट डिमांड करेगा आदित को अब देखना यह है कि क्या आदित करेगा जोया की help और क्लाइट हो जाएगे जोया से impressed क्या जोया बिजद होने के कारण और डिप्रेस हो जाएगी और आदित को करने लगेगी ब्लेम क्या माही करेगी जोया के हेल्प वहले शोर से जुड़ी सारी अपडेट से जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस सिरल बेपना में आदित करेगा जोया की हेल्प गारस्त टुवी के शो बेपना में चल रहा है काफी इंट्रेस्टिंग ट्विज जैसा कि हम जानते हैं जो इस कमपनी के हालत ठीक नहीं है और दोनों जोया आदिते कर रहे हैं कोशिश कमपनी में प्रॉफिट लाने की अब आदिते जानता है किसी को क्लाइन के साथ करनी पड़ेगी मीटिंग और वो जान कर जोया को क्लाइन के साथ मीटिंग के लिए फेज़ता है आदिते चाहता ही कि जोया येश के दर्द से बाहर आया और कंपनी के काम में अपना मन लगा है आदिते जोया की जिंदगी में रंग भरना चाहता है और उसको चेयर अप करना चाहता है जहां जोया इस समय एक जिन्दा लाश की तरह पड़ी रहती है वही हमारे विवस रह जाएंगे हैरान क्योंकि माही दिखेगी जोया की हेल्प करते हुए वैसे हम आपको बता दे माही को जोया की हेल्प करने के लिए आदिते ने कहा था और आजकल माही आदित की किसी भी बात को मना नहीं करती माही का आधित के लिए प्यार उसको सही रास्ते पढ़ा रहा है माही आधित को इंप्रेस करने के लिए आधित के order follow करती है और जोया के help client के सामने करती है लेकिन कहा नहीं मैं आयेगा major twist जब client के सामने जोया का हो जाएगा flop show और client demand करेगा आधित को अब देखना यह है कि क्या आदित करेगा जोया की help और client हो जाएंगे जोया से impressed क्या जोया बिज़त होने के कारण और depressed हो जाएगी और आदित को करने लगेगी blame क्या माही करेगी जोया की help वहले शो से जुड़ी सारी updates जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस सीरल बेपना में आदित करेगा जोया की help अरस टीवी के शो बेपना में चल रहा है काफी interesting twist जैसा कि हम जानते हैं जो इस company के हालत ठीक नहीं है और दोनों जोया आदित कर रहे हैं कोशिश company में profit लाने की अब आदित जानता है किसी को client के साथ करनी पड़ेगी meeting और वो जानकर जोया को client के साथ meeting के लिए पेज़ता है आदित चाहता है कि जोया यश के दर्द से बाहर आया और company के काम में अपना मन लगाए आदित जोया की जिंदगी में रंग भरना चाहता है और उसको चेयर अप करना चाहता है जहां जोया इस समय एक जिंदा लाश की तरह पड़ी रहती है वही हमारे विवस रह जाएंगे हैरान क्योंकि माही दिखेगी जोया की help करते हुए वैसे हम आपको बता दे माही को जोया की help करने के लिए आदित ने कहा था जब क्लाइन के सामने जोया का हो जाएगा फ्लॉप शो और क्लाइन डिमान्ड करेगा आदित ने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस सिरल बेपना में आदित करेगा जोया की help परस्टीवी के शो बेपना में चल रहा है काफी इंट्रेस्टिंग ट्विल्स जैसा कि हम जानते हैं जो इस कमपनी के हालत ठीक नहीं है और दोनों जोया आदिते कर रहे हैं कोशिश कमपनी में प्रॉफिट लाने की अब आदिते जानता है किसी को क्लाइन के साथ करनी पड़ेगी मिटिंग और वो जानकर जोया को क्लाइन के साथ मिटिंग के लिए फेचता है आदिते चाहता है कि जोया येश के दर्स से बाहर आया और कमपनी के काम में अपना मन लगाए आदिते जोया की जिंदगी में साइ اप्डेट को मना नहीं करती माहि का आधित के लिए प्यार उसको सही रास्ते पढ़ा रहा आप माहि आधित को इंप्रेस करने के लिए आधित के यूडर फॉलो करतीय हो और जोया की हेल्प क्लाइट के सामने करती लेकिन कहानी में आएगा major twist जब client के सामने Zoya का हो जाएगा flop show और client demand करेगा आदिते को अब देखना यह है कि क्या आदिते करेगा Zoya की help और client हो जाएगे Zoya से impressed क्या Zoya बिज़त होने के कारण और depressed हो जाएगी और आदित को करने लगेगी blame क्या माही करेगी Zoya के help वहले शो से जुड़ी सारी अपडेट से जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब उस सिरल बेपना में आदिते करेगा Zoya की help और आदिते के शो बेपना में चल रहा है काफी interesting twist जैसा कि हम जानते हैं जो इस company के हाला ठीक नहीं है और दोनों Zoya आदिते कर रहे हैं कोशिश company में profit लाने की अब आदिते जानता है किसी को client के साथ करनी पड़ेगी meeting और वो जान कर Zoya को client के साथ meeting के लिए फेखता है आदिते चाहता है कि Zoya यश के दर्स से बाहर आए और company के काम में अपना मन लगाए आदिते Zoya की जिंदगी में रंग भरना चाहता है और उसको chair up करना चाहता है जहां Zoya इस समय एक जिन्दा लाश की तरह पड़ी रहती है वह हमारे विवस रह जाएंगे हैरान क्योंकि माही दिखेगी Zoya की help करते हुए वैसे हम आपको बता दे माही को Zoya की help करने के लिए आदिते ने कहा था और आजकल माही आदित की किसी भी बात को मना नहीं करती माही का आदित के लिए प्यार उसको सही रास्ते पढ़ना रहा है अब माही आदित को impress करने के लिए आदित की order follow करती है और Zoya की help client के सामने करती है लेकिन कहानी में आएगा major twist जब client के सामने Zoya का हो जाएगा flop show और client demand करेगा आदिते को अब देखना यह है कि क्या आदित करेगा Zoya की help और client हो जाएगे Zoya से impressed क्या Zoya बेज़त होने के कारण और depressed हो जाएगी और आदित को करने लगेगी blame क्या माही करेगी Zoya के help वहले show से जुड़ी सारी updates जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस सिरल बेपना में आदिते करेगा Zoya की help वहलेज टीवी के show बेपना में चल रहा है काफी interesting twist जैसा कि हम जानते हैं जो इस company के हालत ठीक नहीं है और दोनों Zoya आदिते कर रहे हैं कोशिश company में profit लाने की अब आदिते जानता है किसी को client के साथ करनी पड़ेगी meeting और वो जान कर Zoya को client के साथ meeting के लिए पेज़ता है आदिते चाहता है कि Zoya यश के दर से बाहर आए और company के काम में अपना मन लगा है आदिते जोया की जिंदगी में रंग भरना चाहता है और उसको चेयर अप करना चाहता है जहां Zoya इस समय एक जिन्दा लाश की तरह पड़ी रहती है वहीं हमारे विबस रह जाएंगे हैरान क्योंकि माही दिखेगी Zoya की help करते हुए वैसे हम आपको बता दे माही को Zoya की help करने के लिए आदिते ने कहा था और आजकल माही आदिती किसी भी बात को मना नहीं करती माही का आदित के लिए प्यार उसको सही रास्ते पढ़ना रहा है माही आदित को impress करने के लिए आदित की order follow करती है और Zoya की help client के सामने करती है लेकिन कहानी में आएगा major twist जब client के सामने Zoya का हो जाएगा flop show और client demand करेगा आदिते को अब देखना यह है कि क्या आदित करेगा Zoya की help और client हो जाएगे Zoya से impressed क्या Zoya बेज़त होने के कारण और डिप्रेस हो जाएगी और आदित को करने लगेगी blame क्या माही करेगी Zoya के help वहले शोर से जुड़ी सारी updates जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस सीरल बेपना में आदिते करेगा Zoya की help बेज़ टीवी के शो बेपना में चल रहा है काफी interesting twist जैसा कि हम जानते हैं जो इस company के हालत ठीक नहीं है और दोनों Zoya आदिते कर रहे हैं कोशिश company में profit लाने की अब आदिते जानता है किसी को client के साथ करनी पड़ेगी meeting और वो जान कर Zoya को client के साथ meeting के लिए फेज़ता है आदिते चाहता है कि Zoya येश के दर से बाहर आए और company के काम में अपना मन लगाए आदिते Zoya की जिंदगी में रंग भरना चाहता है और उसको chair up करना चाहता है जहां Zoya इस समय एक जिंदा लाश की तरह पड़ी रहती है वही हमारे विवस रह जाएंगे हैरान क्योंकि माही दिखेगी Zoya की help करते हुए वैसे हम आपको बता दे माही को Zoya की help करने के लिए आदिते ने कहा था और आजकर माही आदिती किसी भी बात को मना नहीं करती माही का आदित के लिए प्यार उसको सही रास्ते पढ़ा रहा है अब माही आदित को impress करने के लिए आदित की order follow करती है और Zoya की help client के सामने करती है लेकिन कहानी में आएगा major twist जब client के सामने Zoya का हो जाएगा flop show और client demand करेगा आदिते को अब देखना यह है कि क्या आदित करेगा Zoya की help और client हो जाएगे Zoya से impressed क्या Zoya बेज़त होने के कारण और depressed हो जाएगी और आदित को करने लगेगी blame क्या माही करेगी Zoya की help वहले शोर से जुड़ी सारी updates जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस सिरल बेपना में आदिते करेगा Zoya की help वहले शोर बेपना में चल रहा है काफी interesting twist जैसा कि हम जानते हैं जो इस company के हालत ठीक नहीं है और दोनों Zoya आदिते कर रहे हैं कोशिश company में profit लाने की अब आदिते जानता है किसी को client के साथ करनी पड़ेगी meeting और वो जानकर Zoya को client के साथ meeting के लिए फेज़ता है आदिते चाहता है कि Zoya यश के दर्स से बाहर आए और company के काम में अपना मन लगाए आदिते Zoya की जिंदगी में रंग भरना चाहता है और उसको chair up करना चाहता है जहां Zoya इस समय एक जिंदा लाश की तरह पड़ी रहती है वही हमारे विवस रह जाएंगे हैरान क्योंकि माही दिखेगी Zoya की help करते हुए वैसे हम आपको बता दे माही को Zoya की help करने के लिए आदित ने कहा था जब client के सामने Zoya का हो जाएगा flop show और client demand करेगा आदित को अब देखना यह है कि क्या आदित करेगा Zoya की help और client हो जाएगे Zoya से impressed क्या Zoya बिजदत होने के कारण और depressed हो जाएगी और आदित को करने लगेगी blame क्या माही करेगी Zoya की help वेले शो से जुड़ी सारी अपडेट्स जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस सिरल बेपना में आदित करेगा Zoya की help और आदित टीवी के शो बेपना में चल रहा है काफी interesting twist जैसा कि हम जानते हैं जो इस company के हालत ठीक नहीं है और दोनों Zoya आदित कर रहे हैं कोशिश company में profit लाने की अब आदित जानता है किसी को client के साथ करनी पड़ेगी meeting और वो जान कर Zoya को client के साथ meeting के लिए फेज़ता है आदित चाहता है कि Zoya यश के दर्स से बाहर आया और company के काम में अपना मन लगाए आदित जोया की जिंदगी में रंग भरना चाहता है और उसको chair up करना चाहता है जहां Zoya इस समय एक जिंदा लाश की तरह पड़ी रहती है वहीं हमारे विवस रह जाएंगे हैरान क्योंकि माही दिखेगी Zoya की help करते हुए वैसे हम आपको बता दे माही को Zoya की help करने के लिए आदित ने कहा था और आजकल माही आदित की किसी भी बात को मना नहीं करती माही का आदित के लिए प्यार उसको सही रास्ते पढ़ा रहा है अब माही आदित को impress करने के लिए आदित की order follow करती है और Zoya की help client के सामने करती है लेकिन कहानी में आएगा major twist जब client के सामने Zoya का हो जाएगा flop show और client demand करेगा आदित को अब देखना है कि क्या आदित करेगा Zoya की help और client हो जाएगे Zoya से impressed क्या Zoya बेज़त होने के कारण और depressed हो जाएगी और आदित को करने लगेगी blame क्या हम आ ही करेगी Zoya की help वेले शोर से जुड़ी सारी updates जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस सिर्यल बेपना में आदित करेगा Zoya की help तरस TV के शोर बेपना में चल रहा है काफी interesting twist जैसा कि हम जानते हैं जो इस company के हालत ठीक नहीं है और दोनों Zoya आदिते कर रहे हैं कोशिश company में profit लाने की अब आदिते जानता है किसी को client के साथ करनी पड़ेगी meeting और वो जान कर Zoya को client के साथ meeting के लिए फेज़ता है आदिते चाहता है कि Zoya यश के दर्स से बाहर आए और company के काम में अपना मन लगाए आदिते Zoya की जिन्दगी में रंग भरना चाहता है और उसको chair up करना चाहता है जहां Zoya इस समय एक जिन्दा लाश की तरह पड़ी रहती है वहीं हमारे विवस रह जाएंगे हैरान क्योंकि माही दिखेगी Zoya की help करते हुए वैसे हम आपको बता दे माही को Zoya की help करने के लिए आदिते ने कहा था और आजकल माही आदिती किसी भी बात को मना नहीं करती माही का आदित के लिए प्यार उसको सही रास्ते पड़ा रहा है अब माही आदित को impress करने के लिए आदित की order follow करती है और Zoya की help क्लाइट के सामने करती है लेकिन कहानी में आएगा major twist जब क्लाइट के सामने Zoya का हो जाएगा flop show और क्लाइट डिमांड करेगा आदिते को अब देखना है कि क्या आदित करेगा Zoya की help और क्लाइट हो जाएगे Zoya से impressed क्या Zoya बेज़त होने के कारण और डिप्रेस हो जाएगी और आदित को करने लगेगी blame क्या मा ही करेगी Zoya की help वेले शोर से जुड़ी सारी अपडेट से जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस सीरियल बेपना में आदिते करेगा Zoya की help बेज़ टीवी के शो बेपना में चल रहा है काफी interesting twist जैसा कि हम जानते हैं जो इस company के हालत ठीक नहीं है और दोनों Zoya आदिते कर रहे हैं कोशिश company में profit लाने की अब आदिते जानता है किसी को client के साथ करनी पड़ेगी meeting और वो जान कर Zoya को client के साथ meeting के लिए फेज़ता है आदिते चाहता है कि Zoya यश के दर्स से बाहर आया और company के काम में अपना मन लगा है आदिते Zoya की जिंदगी में रंग भरना चाहता है और उसको chair up करना चाहता है जहां Zoya इस समय एक जिंदा लाश की तरह पड़ी रहती है वही हमारे विवस रह जाएंगे हैरान क्योंकि माही दिखेगी Zoya की help करते हुए वैसे हम आपको बता दे माही को Zoya की help करने के लिए आदिते ने कहा था और आजकल माही आदिती किसी भी बात को मना नहीं करती माही का आदित के लिए प्यार उसको सही रास्ते पढ़ा रहा है अब माही आदित को इंप्रेस करने के लिए आदित की order follow करती है और Zoya की help client के सामने करती है लेकिन कहानी में आएगा major twist जब client के सामने Zoya का हो जाएगा flop show और client demand करेगा आदिते को अब देखना यह है कि क्या आदित करेगा Zoya की help और client हो जाएगे Zoya से impressed क्या Zoya बिजदत होने के कारण और depressed हो जाएगी और आदित को करने लगेगी blame क्या माही करेगी Zoya की help वेले शोर से जुड़ी सारी updates जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस सेरिल बेपना में आदित करेगा Zoya की help एक जिन्दा लाश की तरह पड़ी रहती है वही हमारे विवस रह जाएगे हैरान क्योंकि माही दिखेगी Zoya की help करते हुए वैसे हम आपको बता दे माही को Zoya की help करने के लिए आदित ने कहा था और आजकल माही आदित की किसी भी बात को मना नहीं करती माही का आदित के लिए प्यार उसको सही रास्ते पड़ा रहा है अब माही आदित को इंप्रेस करने के लिए आदित की order follow करती है और Zoya की help client के सामने करती है लेकिन कहानी में आएगा major twist जब client के सामने Zoya का हो जाएगा flop show और client demand करेगा आदित को अब देखना यह है कि क्या आदित करेगा Zoya की help और client हो जाएगे जोया से impressed क्या Zoya बेज़त होने के कारण और डिप्रेस हो जाएगी और आदित को करने लगेगी blame क्या माही करेगी Zoya के help वेले show से चुड़ी सारी updates जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइबस